दोस्तों, अगर आपके भी ration card की अभी तक ई के वाई सी कंप्लीट नहीं हुई है तो आपको पता ही होगा ration card में ई के वाई सी करने की जो लास्ट डेट है वह 31 दिसंबर 2024 है, यानी 2025 से पहले पहले आपको अपने ration card की ई के वाई सी को कंप्लीट करना होगा। तो अब आप लोग घर बैठे ही ऑनलाइन अपने मोबाइल फोन के माध्यम से ration card में ई के वाई सी को कंप्लीट कर सकते हैं और इसके लिए आप लोगों को किसी भी राशन डीलर के पास में या फिर राशन शॉप पर जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आप लोग अपने फेस को स्कैन करके ration card की ई के वाई सी घर बैठे ही कंप्लीट कर सकते हैं। ration card में कैसे घर बैठे ही ऑनलाइन ई के वाई सी कंप्लीट करना है, इस वीडियो में मैं आपको step by step complete process बताने वाला हूं, इसलिए आप लोग एंड तक इस वीडियो में बने रहें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाली और भी ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो ration card में ekyc करने के लिए आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे ही आप लोग ekyc को कंप्लीट कर सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले अपने मोबाइल के किसी भी ब्राउज़र को ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है एस एस यू पी। इतना टाइप करने के बाद में आपको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद में पहले नंबर पर ही आपको वेबसाइट देखने को मिल जाएगी, तो आपको इसी वाली वेबसाइट पर एक बार क्लिक करना है और अब आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है चेक आधार वैलिडिटी, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने आधार कार्ड नंबर को एंटर करना है। एक कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, इस कैप्चा को सेम टू सेम यहाँ पर फिल करना है और प्रोसीड वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही प्रोसीड वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो अभी आप देख सकते हो आपका आधार नंबर आ जाएगा और आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उसके लास्ट के थ्री डिजिट देखने को मिल जाएंगे। तो सबसे पहले तो आपको इस तरह से पता कर लेना है कि आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है या फिर नहीं। इसके बाद ही आप लोग ऑनलाइन ekyc को कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं होगा तो आप लोग घर बैठे खुद से ration card में ekyc complete नहीं कर सकते हैं। तो ration card में घर बैठे ही ऑनलाइन ekyc complete करने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से इस गवर्नमेंट एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। अब इस एप्लीकेशन का नाम क्या है और इस एप्लीकेशन में आपको किस तरह से रजिस्ट्रेशन करना है, आईडी पासवर्ड कैसे बनाना है, कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैंने इसी वीडियो में दी हुई है, तो इस वीडियो को आप लोग कंप्लीट जरूर देखें, तभी आपको सारी कुछ इन्फॉर्मेशन समझ में आने वाली है। तो जब आप इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे इसके बाद में आपको एक छोटा सा रजिस्ट्रेशन करना होता है और फोर डिजिट का एक पिन क्रिएट करना होता है और इसके बाद में आपको लॉगिन करना है। तो यहाँ पर हमने रजिस्ट्रेशन वगैरह कर लिया है, कैसे रजिस्ट्रेशन करना है वो मैं आपको आगे बता दूंगा। तो जिस भी मोबाइल नंबर से आपने रजिस्ट्रेशन किया है उस मोबाइल नंबर को यहाँ पर फिल करना है और सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। इसके बाद में आपने जो भी मोबाइल नंबर एंटर किया था उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी यहाँ पर फिल करेंगे, वेरीफाई वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद में आप लोग इस एप्लीकेशन में सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे और अभी आप देख सकते हो यहाँ पर इतनी सारी सर्विसेज आप लोग इस एप्लीकेशन के माध्यम से एक्सेस कर सकते हैं।
Success.
तो ration card में ऑनलाइन ई के वाई सी कंप्लीट करने से पहले मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पर कौन-कौन सी ऐसी सर्विसेज हैं जिनका लाभ ले सकते हैं। तो थ्री डॉट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप लोगों को सारी कुछ सर्विसेज देखने को मिल जाएंगी, जिसमें कि यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है ration card. इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहीं से आप लोग अपने ration card में आधार मोबाइल नंबर के स्टेटस को चेक कर सकते हैं, अपने ration card को वेरीफाई कर सकते हैं। इसके बाद में यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है फेयर प्राइस शॉप, इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में यहीं से आप लोग ट्रांजैक्शन वगैरह देख सकते हैं, बिल रिसिप्ट देख सकते हैं और कुछ नीचे की साइड में आएंगे तो ऑप्शन देखने को मिल जाता है ration card सर्विसेज, इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहीं पर आप लोगों को आधार ई के वाई सी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। साथ ही आप लोग यहीं से अपने ration card में मोबाइल नंबर को भी लिंक कर सकते हैं। अगर आपके ration card में पहले से ही कोई मोबाइल नंबर लिंक है तो उस मोबाइल नंबर को आप यहीं से अनलिंक भी कर सकते हैं, यानी कि रिमूव भी कर सकते हैं। और अगर आपके ration card में गलती से किसी दूसरे व्यक्ति का आधार कार्ड लिंक हो गया है तो आप यहीं से उस आधार कार्ड को अनलिंक भी कर सकते हैं। तो इतनी सारी सर्विसेज आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि इस एप्लीकेशन के माध्यम से हमें ration card में ई के वाई सी को कैसे कंप्लीट करना है। तो कुछ नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा आधार ई के वाई सी। आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर पूरा प्रोसेस बताया हुआ है कि आप किस तरह से अपने ration card में ई के वाई सी को कंप्लीट कर सकते हैं। यहाँ पर ration card में ई के वाई सी कंप्लीट करने का पूरा प्रोसेस भी बताया गया है और इसके लिए आप लोगों को किसी भी ration card डीलर के पास में जाने की ज़रूरत नहीं है। तो आप लोग अगर इस एप्लीकेशन के माध्यम से ration card में ई के वाई सी कंप्लीट करते हैं तो यहाँ पर आप लोगों को ऑनलाइन ही पहले फेस ऑथेंटिकेट करना पड़ेगा और आपके फेस ऑथेंटिकेशन के जरिए ही ई के वाई सी कंप्लीट होगी। यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाता है download Aadhaar face R D app, इसी वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आप लोग अपने मोबाइल के प्ले स्टोर में रिडायरेक्ट हो जाएंगे और यहाँ से आप लोगों को गवर्नमेंट के इस वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है जिसका नाम है आधार फेस आर डी। यहाँ पर मेरे में पहले से ही ये एप्लीकेशन इंस्टॉल है, इसलिए यहाँ पर अनइंस्टॉल लिख के आ रहा है। अगर आपके मोबाइल फ़ोन में ये एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं है तो यहाँ पर इंस्टॉल लिख के आ जाएगा, उस पर आपको एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में ये इंस्टॉल हो जाएगा और यहाँ पर अनइंस्टॉल लिख के आ जाएगा और अब आपको दोबारा से इसी वाले एप्लीकेशन में आ जाना है। ration card में ई के वाई सी कंप्लीट कैसे करनी है, यहाँ पर सभी स्टेप दिए हुए हैं। सबसे पहले ration card नंबर को एंटर करना है, इसके बाद में यहाँ पर मेंबर सेलेक्ट करना है जिसमें मेंबर के ration card की ई के वाई सी कंप्लीट करना चाहते हैं। चेक बॉक्स पर टिक लगाना है, ओ टी पी डालना है और ओ टी पी फिल करने के बाद आपका ओ टी पी वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद में आप लोगों को फेस ऑथेंटिकेशन करना पड़ेगा। तो नीचे की साइड में आएंगे, यहाँ पर एक बॉक्स दिखाई दे रहा है, इस वाले बॉक्स पर आपको टिक लगाना है और इसके बाद में यहाँ पर गेट कार्ड डिटेल्स वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा। सबसे पहले तो यहाँ पर आप लोगों को अपने ration card नंबर को एंटर करना है और यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट को एंटर करना है। Then link your ration card वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। और जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर देखिए लिख के आ चुका है आपका ration card नंबर और आधार कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट आ चुके हैं। अब यहाँ पर आप लोगों को इस वाले बॉक्स पर टिक लगाना है, कंसेंट देना है और यहाँ पर आप लोगों को जनरेट आधार ओटीपी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। ओटीपी फिल करके आपको सबमिट वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद में आप लोगों के सामने फेस ऑथेंटिकेट करने का ऑप्शन आ जाएगा। आप लोगों को अपने फेस को स्कैन करना है और फेस आपको कैसे रखना है तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पर जो भी सर्कल दिया हुआ है तो इस सर्कल में आपको अपने फेस को रखना है। जैसे ही ये सर्कल ग्रीन कलर का हो जाता है इसके बाद में आपका जो फेस है वह ऑटोमेटिक ही कैप्चर हो जाएगा। देन इसके बाद में आपके ration card की जो ई के वाई सी है वह सक्सेसफुली यहाँ से कंप्लीट हो जाती है। तो इस तरह से आप लोग इस एप्लीकेशन के माध्यम से बहुत ही आसानी से अपने ration card की ई के वाई सी को कंप्लीट कर सकते हैं। चलिए अब मैं आप लोगों को इस एप्लीकेशन का नाम बता देता हूँ और इसमें रजिस्ट्रेशन कैसे करना है वो भी बता देता हूँ। तो इसके लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल के प्ले स्टोर को ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है माई राशन। इतना टाइप करने के बाद में सर्च करेंगे, आपके सामने ये वाला एप्लीकेशन आ जाएगा माई राशन। आपको इसे यहाँ से इंस्टॉल कर लेना है और एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के बाद ओपन वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करेंगे और इसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह से पेज आ जाएगा, जिसमें कि सबसे पहले यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है न्यू उपयोगकर्ता, तो आपको इसी वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों को अपने फुल नेम को एंटर करना है। यहाँ पर आप लोगों को मोबाइल नंबर को फिल करना है और इसके बाद में आप लोगों को इस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर फिल करेंगे और इसके बाद में आपको इस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपका जो यूजर आईडी पासवर्ड है वह सक्सेसफुली क्रिएट हो चुका है। अब आपको यहाँ पर अपने उसी मोबाइल नंबर को एंटर करना है, दोबारा से आपको सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और इसके बाद में आपके मोबाइल नंबर पर एक बार फिर से ओटीपी सेंड किया जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर डालेंगे और इसके बाद में आपको इस वाले ऑप्शन पर एक बार क्लिक कर देना है और इसके बाद में आप लोग इस एप्लीकेशन में सक्सेसफुली लॉगिन हो जाएंगे।
सक्से।
और अभी आप लोग देख सकते हो यहीं पर आप लोगों को ऑप्शन देखने को मिल जाता है आधार ई के वाई सी और इसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप लोग अपने ration card की ई के वाई सी को कंप्लीट कर सकते हैं। और इसके बाद मैं आपको बता दूं ये जो एप्लीकेशन है ये सिर्फ गुजरात स्टेट के लिए है। अगर आप लोग अदर किसी स्टेट में रहते हैं तो आप लोग इस एप्लीकेशन के माध्यम से ration card में ई के वाई सी नहीं कर सकते हैं। अभी हाल ही में गुजरात सरकार ने ration card में ऑनलाइन ही घर बैठे ई के वाई सी करने का जो एप्लीकेशन है उसे लॉन्च कर दिया है। अब आप लोगों को कमेंट करके ये बताना है कि आप कौन सी स्टेट में रहते हैं। अगर आपकी स्टेट का कोई भी एप्लीकेशन प्ले स्टोर पर अवेलेबल होगा और ऑनलाइन ही ई के वाई सी अवेलेबल होगी तो मैं उस स्टेट के ऊपर पार्टिकुलर वीडियो बना दूंगा, जिससे कि आप लोग भी घर बैठे अपनी स्टेट में ऑनलाइन e-kyc complete कर सकें।